कभी-कभी आपको ऐसा लगता होगा कि हमारा जो existing flooring है वह पुराना हो गया है, उसमें कुछ स्क्रैचेस पड़ गए हैं या फिर उसकी पॉलिश चली गई है। तब आप सोचते होंगे कि इसकी पॉलिश वापस कैसे लाया जाए, इसके जो स्क्रैचेज हैं वो कैसे निकाले जाए। कभी-कभी तो आप यह भी सोचते हैं कि tiles के ऊपर ही tiles लगवा देते हैं। तो क्या tiles के ऊपर tiles लगवा सकते हैं? क्या अगर आपके flooring में मार्बल, ग्रेनाइट या कोटा बैठाया है तो क्या उसके ऊपर भी tiles लगाई जा सकती है? अगर लगाई जा सकती है तो फिर वह कितनी कामयाब है? क्या हम दीवार के ऊपर लगाई हुई tiles के ऊपर भी tiles लगवा सकते हैं? कहीं वो गिर तो नहीं जाएगी? अगर हम tiles के ऊपर tiles लगाते हैं तो क्या खर्चा कम आता है या फिर ज़्यादा आता है? एक सब्सक्राइबर ने पूछा था कि मेरे घर में मेट बिछाई हुई है, क्या उस मेट पर मैं tiles लगवा सकता हूं? आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे किन किन परिस्थितियों में हमको tiles के ऊपर tiles लगा लेनी चाहिए और किन किन परिस्थितियों में tiles के ऊपर tiles नहीं लगानी चाहिए, और अगर tiles के ऊपर tiles लगानी ही पड़े तो इसका राइट प्रोसेस क्या है। इन्हीं सब टॉपिक पर आज के इस चलचित्र में हम बात करने वाले हैं। अगर आपको लगता है कि आपका कोई विषय इस वीडियो से रिलेटेड है और आपको जवाब मिलने वाला है तो आप बने रहिए मेरे साथ, अदरवाइज आप इस वीडियो को अभी छोड़ सकते हैं। या फिर अगर आपकी कोई विशेष रिक्वायरमेंट है, आपकी कोई खास ज़रूरत है, तो नीचे ज्वाइन बटन दिया गया है, वहां पर आप ज्वाइन बटन करके मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें, मैं आपके साथ बात करके आपकी समस्या का समाधान कर दूंगा। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद ही आपको डिसाइड करना है कि इस वीडियो को लाइक करना है या डिसलाइक करना है, शेयर करना है या फिर कोई कमेंट करना है। तो चलिए अब समय बर्बाद नहीं करते हैं और वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको मेरा परिचय देना चाहूँगा। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त contractor गोपाल प्रजापत और आप अभी वीडियो देख रहे हैं contractor Ji पर। इस चैनल पर एकदम सही, सटीक और प्रैक्टिकल नॉलेज वाली वीडियो बनाई जाती है। अगर आप tiles के ऊपर tiles लगवाना चाहते हैं तो बेशक आप ऐसा कर सकते हैं। tiles के ऊपर tiles लगाने के मुख्य दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि tiles को एडहेसिव में यानी कि tiles वाले केमिकल में बैठाया जाए, और दूसरा तरीका है पुरानी tiles के ऊपर एक से डेढ़ इंच सैंड सीमेंट का मोटार बनाकर उसको सीमेंट में ही बैठाया जाए। tiles के ऊपर tiles तो हम लगवा सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी खास परिस्थितियां होती हैं जिनको ध्यान में रखा जाए तो हमको tiles के ऊपर tiles नहीं लगानी चाहिए। मैं आपको टोटल आठ रीजन बताता हूं उन कारणों को ध्यान में रखने के बाद आपको टाइल्स के ऊपर टाइल्स नहीं लगानी है। पहला कारण है बेंड Flooring. अगर आपका पुराना Flooring बेंड हो चुका है, यानी उसमें कहीं बड़ा खड्डा हो गया है या फिर कहीं उभार हो गया है, तो उस परिस्थिति में आपको टाइल्स के ऊपर टाइल्स नहीं लगवानी चाहिए। नहीं तो अगर आप उस Flooring पे ऊपर टाइल्स लगाएंगे तो नया Flooring भी आपको उसी प्रकार से बेंड ही दिखेगा, वह Flooring सीधा नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपका Flooring पाँच सात एम एम बेंड है, कोई खड्डा है, टेकड़ा है, तो आप उसमें एडहेसिव में टाइल्स लगवा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। एडहेसिव का थिकनेस थोड़ा सा ज़्यादा रखना पड़ेगा, वह एडजस्ट हो जाएगा। और अगर आपके Flooring में उभार या खड्डा एक डेढ़ इंच से ज़्यादा है तो आप उसके ऊपर सैंड सीमेंट का मोटार डाल के भी टाइल्स लगवा सकते हो। दूसरा कारण है कि आपके Flooring में स्लोप होना। मान लीजिए कि आपका Flooring ऊपर से तो सीधा और सपाट है, लेकिन वह एक तरफ से झुका हुआ है या फिर उसमें एक तरफ स्लोप दिया हुआ है, लेकिन आपको स्लोप उधर नहीं ये साइड में लेकर आना है, तो उस स्थिति में क्या होगा, एक साइड में जहां पर स्लोप दिया हुआ है वहां पर मसाला ज़्यादा आएगा और एडहेसिव की जो मात्रा होती है वह ज़्यादा से ज़्यादा आप 15 से 16 एम एम से एडहेसिव ज़्यादा नहीं ले सकते। वैसे जो एडहेसिव की साधारण मात्रा है वह 7 से 8 एम एम ही होता है, लेकिन हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर लेते हैं तो हम 15 से 16 एम एम तक एडहेसिव को यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्लोप उल्टी साइड में लेके आना है तो वहाँ पर डेढ़ से 2 इंच मसाला देना पड़ेगा। उस परिस्थिति में आपको टाइल्स के ऊपर टाइल्स नहीं लगवानी चाहिए। ऐसे में पुरानी टाइल्स को निकाल कर ही नया Flooring करना चाहिए, या फिर आप उसी टाइल्स के ऊपर नया सैंड सीमेंट का माचन करके भी टाइल्स लगवा सकते हैं। तीसरा कारण है कि आपका पुराना Flooring बहुत ही कमज़ोर है, नीचे से खोखला हो चुका है, ऊपर से ठोकने पर उसमें होलो साउंड आता है। ऐसी परिस्थिति में आपको उस टाइल्स के ऊपर टाइल्स नहीं लगवानी चाहिए। अदरवाइज 2-4 साल बाद में जब पुरानी टाइल्स नीचे धसेगी तो आपका नया Flooring भी नीचे धस जाएगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके घर के अंदर सीमेंट का Flooring किया हुआ है और उसमें बड़े-बड़े गड्ढे बन गए हैं, उसमें से बजरी या फिर मिट्टी निकल रही होती है। ऐसी परिस्थिति के अंदर भी उस Flooring पर डायरेक्ट केमिकल में टाइल्स नहीं लगवानी चाहिए। वहां पर आपको या तो उस Flooring को निकाल देना चाहिए या फिर वहां पर सैंड सीमेंट का मोटार करके भी आप टाइल्स लगवा सकते हैं। चौथा कारण है mat flooring. अगर आपके घर के अंदर चटाई बिछाई हुई है और आपको ऐसा लगता है कि मैं चटाई के ऊपर ही टाइल्स लगा दूं, तो आप गलत सोच रहे हैं। पहले टाइल्स के ऊपर जो मेट बिछाई है उसको हटा देना है, नीचे वाले फ्लोरिंग को साफ कर देना है और उसके बाद में ही आपको टाइल्स केमिकल में बैठाना है। अगर आप मेट के ऊपर टाइल्स लगा दोगे तो टाइल्स एडहेसिव और मेट का बॉन्डिंग नहीं हो पाता है, कुछ ही दिनों में टाइल्स हिलने लग जाती है और वह प्रॉब्लम करने लग जाती है। पांचवा कारण जो मैं बता रहा हूं वो भी इंपॉर्टेंट है और वो है आपके डोर फ्रेम की हाइट। अगर आपके डोर फ्रेम की यानी कि चौखट की हाइट कम है तो आपको टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगाएंगे तो उसकी हाइट और कम हो जाएगी और आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। आपके डोर फ्रेम की हाइट कम से कम छः फुट तो होनी ही चाहिए। अगर छः फुट से आपकी हाइट डोर फ्रेम की ज़्यादा है तो आप टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगवा सकते हैं, अदरवाइज आपको टाइल्स निकाल कर ही टाइल्स लगवानी चाहिए। टाइल्स के ऊपर टाइल्स नहीं लगाने का छठा कारण ये हो सकता है कि आपने सोच के रखा है कि मैं मेरे घर में बड़ी साइज की टाइल्स लगाऊंगा क्योंकि अभी बड़ी साइज की टाइल्स का ही ट्रेंड है। तो भाई साहब आप गलत सोच रहे हैं, क्योंकि पुराने फ्लोरिंग के अंदर थोड़ा बहुत तो बैंड रहता ही है और अगर आप पुराने फ्लोरिंग पर यानी बैंड फ्लोरिंग के ऊपर बड़ी साइज की टाइल्स लगवाएंगे तो वह नीचे से खाली रह जाती है, होलो रह जाती है और उसके अंदर आवाज़ आती रहती है, पैर रखते हैं तो उसमें वाइब्रेशन फील होता है। इसलिए बड़ी साइज की टाइल्स आप पुराने फ्लोरिंग पर ना लगाओ तो ही अच्छा है। सातवां कारण है प्लम्बिंग और इलेक्ट्रिकल वर्क। अगर आप पूरे घर का रिनोवेशन करवा रहे हैं और उसमें प्लम्बिंग वर्क और इलेक्ट्रिक वर्क भी करवाना चाहते हैं तो पुरानी टाइल्स को निकाल देना ही अच्छा है, ताकि आपकी प्लम्बिंग पाइप और इलेक्ट्रिकल पाइप दीवार या फ्लोरिंग में कंसील हो जाए, यानी वो ढक जाए। वैसे भी पहले आपके पुराने पाइप को निकालना पड़ेगा और उसके बाद नया पाइप डालना पड़ेगा, और जब पुराने पाइप निकालेंगे तो तोड़फोड़ होना तो स्वाभाविक ही है। और उसी के साथ पुरानी टाइल्स और फ्लोरिंग भी निकाल दें। उसके बाद आपका इलेक्ट्रिकल वर्क और जो पाइपिंग का जो काम है वह अच्छे से हो पाएगा। दीवारों की टाइल्स के लिए भी यही नियम लागू होता है। अगर आप दीवार की टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगवाना चाहते हैं तो भाई साहब लगवा सकते हैं। उसके लिए पुरानी टाइल्स का जो प्रिंट है वह ग्राइंडर से आपको हटवा देना पड़ेगा और उसके बाद में एडहेसिव से नया टाइल्स लगवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर उसमें कुछ प्लम्बिंग का, इलेक्ट्रिकल का कुछ वायर आपको डालना है, पाइप डालना है, रिनोवेशन करना है, तो आपको पुराना टाइल्स निकाल देना है और उसके बाद में नया प्लास्टर करके ही टाइल्स लगवाना है। और आठवां कारण है बजट।
कभी-कभी आपको ऐसा लगता होगा कि टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगाने से हमारा काम सस्ता भी हो जाएगा और जल्दी भी हो जाएगा। हाँ, अगर हम टेक्निकली सोचते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि यह संभव है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिकली करने जाएं तो यह संभव नहीं है। इसमें बजट कम नहीं बल्कि ज़्यादा लगता है। हाँ, कुछ ऐसी खास परिस्थितियां होती हैं जिसमें टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगाने से टाइम कम जाता है और पैसा भी कम जाता है, लेकिन अधिकतर मामलों में ऐसा ही देखा गया है कि टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगाने से बजट बढ़ जाता है और टाइम ज़्यादा लगता है। टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगाने से बजट बढ़ जाने का पहला कारण है कि टाइल्स installation का जो प्रोसेस है वह थोड़ा धीमा होता है और उसकी वजह से इसकी जो लेबर कॉस्ट है वह थोड़ी सी बढ़ जाती है। दूसरा कारण है कि टाइल्स को टाइल्स पर बैठाने के लिए टाइल्स एडहेसिव की जरूरत पड़ती है, जो कि सीमेंट से तीन गुना महंगा आता है। तीसरा कारण है कि जिस टाइल्स के ऊपर आप टाइल्स लगवा रहे हो उस नीचे वाली टाइल्स का प्रिंट छुड़ाना पड़ता है, उसका कलर छुड़ाना पड़ता है, उसको वहां से ग्राइंडर से रफ करना पड़ता है, तब जाकर वहां पर टाइल्स लगती है। ऐसे में आपके घर में धूल मिट्टी जमा हो सकती है, आपका काम भी डिले हो सकता है। तो अब तक मैंने बताया कि आपको किन-किन परिस्थितियों के अंदर टाइल्स के ऊपर टाइल्स नहीं लगवाना चाहिए। अगर ये परिस्थितियां आपके पास में नहीं हैं तो आप टाइल्स के ऊपर टाइल्स लगवा सकते हैं। अब देखते हैं कि पुरानी टाइल्स को निकालकर नया टाइल्स लगाते हैं तो इसमें क्या प्रोसेस है और कितना खर्चा आता है। तो सबसे पहले हमको टाइल्स को निकालने के लिए उसकी मजदूरी चुकानी पड़ेगी, जो 10 से 12 रुपया पर स्क्वायर फुट हो सकता है। उसके बाद में उस टाइल्स को, उस कचरे को, उस टाइल्स के टुकड़ों को यहाँ से उठाकर कहीं दूर ले जाने के लिए हमको ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा भी उठाना पड़ता है, जो पर स्क्वायर फुट के हिसाब से 2 या 3 रुपया हो सकता है। उसके बाद आपको थोड़ी सी सैंड भी मंगवानी पड़ती है। मैंने थोड़ी सी सैंड इसलिए बोला है क्योंकि आधी सैंड आपको पुरानी टाइल्स के नीचे से भी निकल जाएगी। उस सैंड को और नई सैंड को मिक्स करके आप फ्लोरिंग करवाएंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। बेशक आप उस बजरी को काम में ले सकते हैं अगर उसके अंदर बड़े-बड़े गड्ढे नहीं हैं या फिर सीमेंट के गट्ठे नहीं हैं। अगर ऐसा है तो उस बजरी को छान कर भी काम में लिया जा सकता है। इसलिए थोड़ी सी आपको रेती भी नया मंगवाना पड़ेगा। कौन सी साइज की टाइल्स को सीमेंट सैंड के बेड पे लगाना चाहिए और कौन सी साइज की टाइल्स को आपको केमिकल में लगाना चाहिए, कौन सी टाइल्स का आपको कितना रुपया मजदूरी देना है और माल सामान के साथ में भी इसका कितना खर्चा आता है, इन विषयों पर मैं वीडियो बना चुका हूं। लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप उन वीडियो को जरूर देखिएगा। और अगर यह वीडियो आपकी उम्मीदों पर खरा उतरा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए और नीचे कमेंट कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही। आप खुश रहें, मस्त रहें और अपना ख्याल रखें। नमस्ते, जय हिंद, वंदे मातरम।